अब बात राजनीती की अगर बीजेपी की स्वरकार बनती है तो अगला मुख्य मंतरी कौन बनेगा है अबारे साथ इस पर चर्चा करने के लिए मुख्य संफादा का अन्राग उपाध्याईगी है अन्राग जी बेहत बड़े-बड़े नाम चुनावी मैदान में बीजेपी जी बीजेपी के पास जो सब्से बड़ा नाम है अगरकॉम्ग्रेश की तरफ से कमलनाथ मुखिंट्री होते हैं तो बीजेपी की तरफ सब्से बड़ा नाम शिवरासिंग earlier शिवरासिंग सिवरासिं चुहान को लेकर बीजेपी के भीजेव भीतर भी भुत-टझजदी ऊक उनका अंतर विरोध है शिवराज सिंग का तमाम सारे मंत्री शिवराज सिंग को पसंद नहीं करते हैं आला कि बीजेपी का सिस्टेम है कि अपने विरोध को प्रकट नहीं कर पाते हैं लेकिन मौके की तलाश में सब्दे है और मुझे रच्टा है कि एंटी इंकंबंसी एक शब्द है जो कहीने कहीं काम करता है अगर कोई सरकार 10-15-20 साल काम करती है बीजेपी की सरकार 10-15 साल के 17-17 साल में शिवरा सिंग को हो गए तो ऐसे में उसको खत्म करना था कुछ नए चेहरे लाने थे कुछ चौकाने वाला करना था अगर तो वो आदिवा सिचे रहा है इसमें शिफारी समझी है, आप करने समझी है बीजेटी का, आपने जो जिस कास्ट की बात की, हिंदुस्तान में कभी किसी को कास्टेजिन की जरूत नहीं पाथी, जब जब राजनेती चाहती है, तब तब कास्ट जो है बहार उपर क्या जाता है, हम देखें कि शिवरा सिंग यहीं को सकता है, जब आपने जैसा बताया, पहला सिंग पठेल बीजेटी का बडा नाम है, लोधी समझाटाय से आते हैं, लोधी एजाज से बडा नाम है, बहुत साथ सुतरी राजनेती करने के लिए जाने जाते हैं, तो शिवरा सिंग का एक विकल्प बीजेपी ने ओव पहले से जो राज में हैं, उनमें से कोई चेरा या नाम नहीं बन साकते हैं? देखिए, ये युद्ध है, युद्ध जीतने के लिए साम, दाम, धंडभेद, चारों चीजों का प्रयोक किया जाता है, बीजेपी ने भी इस बार वोई किया है, आप देखें कि अभी हम पहल पठेल को, वेश्य समधाय से केलाश विजेवरगी को, राजपूर समाज से नरेन सिंग को उमर को दे दिया, और आदी वासी समधाय जो मद्ध प्रदेश में बहुतायत में है, जगे जगे पहला हुआ है, और तमाम सीटों पे जीत हार के गणित बिगार देता है, उस आद दूसरा क्या किया, दूसरा कॉंग्रेस को दवाब में ला दिया, बड़े बड़े नाम ला दिये, इन सारे बड़े नाम, जिन नामों की चर्चे शिफाली आपने किये, सारे के सारे मुख्मंत्री पत्के दावीदार कभी न खभी रहे, पहला प्रदेल की बात करें तो पहले बरी चर्चा थी कि पहला सिंग पटेल किसी विशन और सीम पत्कीश अपत लेजा किया है और शिवरा सिंग चौहान को अटाए जाए है लंबा समय शिवरा जी ने मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिगाया है उनका experience बोलता है यह जो नाम है यह बार बार चर्चाओं में लेकिन शिवरा सिंग हिल साट के बारे में बता हुं बेहत सदाशाए नीता है आम लोग की बात करते हैं आम लोगों की परे लोगो तरह ही अपना जीवselves जापन करते हैं आपने संदेनी है उन언के नंके कतका जो बीजे Teil कॉंग्रेश दोनों में कोई उतने बड़े कत्का नीता नहीं है यह भी बड़ा मतलब कड़वी सचाई इसको सबको स्विकार करना पड़ेगा कि शिवराज सिंग के कत्का कोई दूसरा वेक्टी मद्यप्रदेश की राइबीप में खिलाल नहीं है लेकिन उससे भी बड़ा स संधिया बीजेपी में आये थे उनको भी मुख्मंत्री बनाए जा सकता था उन्होंने सौर्यबाजी नहीं की ज्यादा विल्कुल अनुराग जी अभी जो चर्चा चल रही है इसमें हम ये पांच नामों चर्चा कर रहे हैं लेकिन दो नाम और मुख्मंत्री पत्के दाव मुख्मंत्री नहीं बनाए जा रहा था उनकी सुनवाई नहीं थी इसलिए उन्होंने सरकार गिर्वा दिए लेकर मुख्मंत्री तो यहां भी नहीं बने और मुझे नहीं रखता क्या भी जो तरह सिंधिया जी के पास कोई ऐसे चांस मुझे नजर नहीं आ रहे हैं कि जो वे नामों की आपने बात काहिता है। नाम भाक्राइज में है फिर लिगन की नाम की भूबलों है। पार्टरा के लिगने हैं अजा फिरता है। बीजेबी प्रदेश अद्यक्ष विष्णुदाश्टर्मा खांटी विद्यार्टी परिष्टत से निकल के आये हैं और विष्णुद दुरूप से राइनिती करा है और बहुत संभावनाओं के साथ उनको दिखा जा रहा है कि और उच्छे पदों पे जाएंगे पहला चु अध्यव प्रदेश में मुख्यमंत्री की कातार में हैं नहीं बनना चाहता हम यहां पर बात करें थे वैश्व समाज को ने एक सपना देख लिया कि केलाज जी को अगर टिकेट मिलाए तो हो सकता है कि वह आगे चलके मुख्यमंत्री बन जाएं ओबीसी से प्रलाज जी सब्सक्राइब के मन में एक सपना सबने संजोलिया है कि हमारे वर्ग का मुख्यमंत्री बन सकता है वहीं ब्रहमन की बात करें जो थोड़ा सा रुष्ट और नाराज चल रहा है तो बीडी शर्मा की भी गुंजाइश जादा बन जाती है एक नाम आप और भूल रही है एक म मेताओं को लाकर मद्वर्देश में चुनाव लड़ाने पर ये सारे नाम लिस्ट में जो लाइन लगी वी थी उसमें सबसे आखरी में जाके कड़े हो गए देखिए नरुतमिशा साब बहुत पीशे पहुंच गए हो सकता है कि थोड़े जिन बात कोई लिस्ट आए उनका इससे हिलाल अभी इंकार नहीं किया जाए सकता है बाकी बीजेपी में प्रधान मंतरी नरेन मोदी और ग्रह मंतरी हमेशा जो पूरी रणनीती टाय करते हैं बीजेपी की वो हमेशा चौकाओ फैंसले लेते हैं इस बार भी उन्होंने जो फैंसला किया जिन नामों की हमने पहले चर्चा की उसके तीछे गणती था कि मुरेना में अगर नरेन सिंग टोमर को दिमनी सीट से अगर उतारा गया है तो वह 6 की 6 सीटें वहां कॉंग्रिस के पास है नरेन सिंग टोमर के आने से उन 6 सीटों पर असर पढ़ेगा उसके साथ गौलिय चंबल की 34 सीटों पर तो एक बड़े वर्क को साथ राजपू समाज जहां जहां है वहां उनको लगता है कि हमारा वेक्टी सीम हो सकता है तो नरेन सिंग टोमर के साथ पूरा राजपू समाज मद्व पर विश्का जोड़ जाएगा इसका लाब बीजेपी को मिलने वाला है इससे इंकार नहीं कि आज़ा सकता है ऐसी आपने वेश्य समधाय की बात की थी 66 सीटें निमार और मालवा में हैं केलाश विजेवर्गी का दोनों जगे प्रभाव है तो केलाश विजेवर्गी अपनी सीट जीते हैं उसके बाद इंदोर की सीटें जिता है क्योंकि वहां बिलकुल नेक टूनेक है बिजेवर्गी के उपर भी बड़ी जिम्यदारी है नर्सिंग पूर में चार सीटे हैं चारों की चार अगर पहलात पतिल जिताते हैं पहलात पतिल का जो असर है वो महा कोशल के साथ बुंदिल खंड में भी है तो उसका लाब बीजेपी लेना चाहती है फग्गन सिंग लेते हैं तो उस वक्त वास्तु का बड़ा धान दखते हैं चारों दिशाओं के पूजन पाट होते हैं और चारों दिशाओं में कुछ ना कुछ ऐसा किया जाता है कि कुछ नेगटिव नाए वैसे ही बीजेपी ने भी ये प्रयोग जो है चारों दिशाओं में बड़े न सब को उता रहा है यह सारी सीटें अभी बीजेपी ने कुल मिला के जो उन्यासी अपने प्रत्याशी गोश्चत किये उसमें से बीजेपी के पास नहीं है जिस सारी सीटें शेटर कॉंगर्स के पास अब शेटर सीटों में बड़े नाम होता रहे हैं इनमें शेफाली एक चर्चाप और भूल गई एक मोनिका शाबटी जिनको अमर वाचिनवाव से अभी अभी उनको बस पार्टी जॉइन पी और रही आदिवासियों की राजनीती करती रही उनकी ये शर्त थी कि मुझे अमरवाड़ा से टिकेट दिया जाए और मैं कमलनाथ के घर में सेंद लगाऊंगी भाजपा के तरफ से इतनी इंपॉर्टेंट थी कि उनको तकाल इस शर्त पर बीजेपी ने पार्टी जॉइन की तुरंट इनका टिक्लियर कर दिया यह राजनीती है यहां पर इंस्टेंट फैसले होते हैं कई बहुत जल्दबाजी में फैसले लिए जाते हैं और कमलनाथ को घेरना बीजेपी के लिए बहुत बड़ी बात है कमलनाथ के गढ़ में उनको मात देनी है वहां से इन्मारी कर करता है ना वही मजा इस समय मध्यप्रजेश की राजनीती में चल आए और जिस तरह के फैसले हमेशा अमोदी कर रहे हैं जिन बड़े नामों की आपने बात की आप देखें सीधी की सांसद रिती पाठाक सतना की सांसद गने सिंग जबलपुर से सांसद राके सिंग सब को आपने विदान सभा के मेदाने उतार विदान सीटें जो है संसद की खाली करा दी बिल्कुल खाली करा दी हो आप देखिएगा कि जब लोग सभा की चुनाओं होंगे तो ये दोनों लोग शाह अमोदी की जोड़ी वहां भी बड़े चौंकाओं फैसले देगी और हो सकता ह मैं आप सबसे आदा प्रैसर इस समय शिवराजी या पर हो बिल्कु शिवराजी पूरे प्रैसर में है और 18, 20 साल आप सर्कार की बात करें डेर साल इसमें से कमलनाच जी कि अगर निकाल भी देजाए तो सबसे चाहरा शाषन का वक्त जो है लंबा वो शिवराजी पर है ले लगातार कर रहे शिलान्यासों में लगातार को रही घोशनाओं में और एक सबसे बड़ा जटका जो अभी शिवराजी का प्रेशर देखने को लगा वो मोदी जी जब आए और उन्हों ने शिवराजी का ना तो मंच से नाम लिया और ना ही उनकी बड़ी योजना जो लाडल चो तरफा दवावे एक तो यह दवावे कि आप सबसे लंबे समय तक मुखमतिर है उसके बाद आपकी सरकार दोबारा बन जाए यहां पर से सरकार बन जाए इसके लिए अमेश्या और मोदी साब को खुद प्रयास करने हैं पूरा बीजेपी का केंडरी नेतरत का फोकस मद अधियर कर देना कि आपका मद्द्रदेश जो है दाना पानिय उठने वाला है ऐसा कही ना कहीं प्रतीत होता है अपने गीस सुना होगा कि MP के मन मोदी है MP के मन में शिवराज क्यों नहीं है यह सवाल बीजेपी नहीं ख़ड़ा कर दिया है इसलिए आप जो कह रहे ही थी कि इस्तियां पड़ी विशे में और राजने ते गलियारे में तरतरे की चर्चाह है तो आप तो यकिन वानिये कि चर्चाह भी चलती रहेंगी और जब तक मद्द्रदेश में मतदान होगा फिर मतगरना होगी और इसके बाद कौन बढ़ेगा मुक्मोंतरी बड़ा रोचक है यह पूरा का पूरा किलहाग मत्रदेश में कॉंग्रेस के जो मुखिया है कमल नाज जी उनके लिए बेहत खुशी की बात है कि उनका कद इतना बढ़ गया है कि बीचेपी को इतने बड़े नेताओं को मैदान पर उतारना पड़ रहा है यह चर्चाह हमारी लगातार जारी आप बने रहेंगी आप बने रहेंगा आप अधा खले उपड़ अगया है तो नॉलेच साथ चुगा मेरा साथ तीरा गंदा इसा अभी तो हमने बहुत चाहिए आप देख रहे हैं डखले उपड़